हेलो फ्रेंट्स नमस्कार स्वागत है आप सब का निकुंज बुटिक में मैं रेनू आज आपके लिए लेके आई हूँ कॉलर नेक डिजाइन वो भी पोटली बटन के साथ ये मैंने फ्रंट पार्ट लिया है जिसका तीरा आठ इंच और इस तरहें से मोडे भी हमने आठ इं इंच के आसपास लिया है 2.5 इंच में 2.5 इंच इस तरहें मार्जन लिया है नेक कट करेंगे तीन इंच हमने यहां से नेक की चोड़ाई और लंबाई 3.5 इंच लेंगे तीन भी आप रख सकते हैं मैं इसमें 3.5 इंच ले रही हूं और इसको इस तरहें से राउंड मिला कर देंगे अब इसको कट कर लेते हैं अब हमने आम होल की भी कटिंग करनी है आगे वाला पार्ट है तो इसमें मैं करीब पॉना इंच की इस तरहें से गुलाई कर दी है और यह हमारा फ्रंट पार्ट है अब मैंने यह बुक्रम ली है पेस्टिंग वाली यह बुक्रम है इ 2 इंच ये चोड़ा है और लंबाई जो है इसकी 13 इंच है तीन इंच उपर से हमने नेक कट कर दिया तो 16 इंच तक हमारा ये डिजाइन तयार हो जाएगा अब हमने इसको इस तरह से बीच से फोल्ड कर लेना है बुकरम को बिल्कुल सेंटर से इस तरह फोल्ड करेंगे और ए बिल्कुल एक पैर की शिलाई जितना आता है उतना हमने यहाँ पर एक मार्क लगा के सीधा निसान लगा लेना है पैन से और इस पर हम पिं लगा देते हैं इसको हमने कट करना है बिल्कुल एक पैर की जितनी सिलाई होती है, एक सूथ जितना हमने इसको इस तरह से कट कर लेना है और एक इंच नीचे हमने छोड़ दिया था और यहां से इसको अलग कर देंगे अब पिन हटा के इसकी शेप चेक करते हैं कि यह अच्छा बनाया किया बिल्कुल प्रोप पर आया है, अब हमने इसके कपड़े के उपर पेस्ट कर लेना है और आधा इंच का जो कपड़ा बहार छोड़ा था उसको फोल्ड करके इस तरह सिल लेंगे अब हमने इसके उपर जो है दूसरी तरफ निसान लगाने है पटी को पलट देंगे और पलटने के बाद जो हमने जितना यहां से पार्ट बुकरम का कट किया है वो हम इसको यहां से मार्क लगा के पहचान बना लेंगे इस तरह से पैन से आप निसान लगा लें और दूसरी तरफ भी इसी तरह से हमने इसके उपर इस तरह से निसान लगा लिया है जहां तक हमारा बुकरम बीच से कटा हुआ है निसान हमारा लग चुका है अब हम पोटली बटन से इसमें डिजाइन बनाएंगे तो इस तरह से मैंने पोटली बटन बहुत सारे बना के रैडी कर लिये हैं और इनको हम इसके उपर स्टीच करेंगे तो हमने पोटली बटन को बिलकुल एक्जेक्ट ये वाले पॉइंट पे हमने स्टीच करने हैं जो ये पैन से मैंने निसान लगाए हैं ये वाला एक सिंगल सिलाई से या डबल सिलाई से इस तरह से इसके उपर हमने स्टीच कर लेना है तो बिल्कुल स्टार्टिंग से नहीं थोड़ा सा हट के मैंने ये पोटली बटन स्टीच किया है और इस तरह से बिल्कुल प्रोपर ये जो निसान लगा हुआ है पैन का उसके उपर हमने इसको सिलना है और हलका सा गैप रखेंगे और फिर हमने एक एक करके इस तरह से पोटली बटन लगा लेने हैं डबल स्टीच कर देना है सिंगल स्टीच बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि सिंगल स्टीच में ये निकल जाएंगे सब पे हमने डबल स्टीज करते हुए इसको इसतरे से सिल लेना है उपर से हमने करीब 2.5 इंच का जो है प्लेन रखना है और इतने एरिये को इसतरे से खाली छोड़ किते हुए हमने इसको कम्प्लेट कर लिया है अब जो पोटली बटन का एक्स्ट्रा वाला पार्ट है उसको हम कट कर देंगे इस तरह से कप्ड़े को फोल्ड कर देंगे पट्टी को नीचे वाली को और जो एक्स्ट्रा इसमें मार्जन है इसको कट कर देंगे यह देखे इस तरह से हमने इसको रखना है अब कमीज का सामने वाला पार्ट लेंगे और इसको इस तरह से सेंटर में हमने इस पे निसान लगाना है तो ये हमारा कमीज का सेंटर है और पट्टी को हमने इसके उपर स्टीच करना है तो इस तरह मैंने इस चोक से निसान लगा लिया है और पट्टी को पलट के इस तरह से हम इसके उपर स्टीच करेंगे ये पट्टी को थोड़ा सा हमेने 1.5 इंच उपर निकाल दिया है और बिल्कुल किनारे किनारे से बुक्रम से हमने इस पे सिलाई लगानी है बुक्रम के उपर मेरी सिलाई नहीं आएगी बिल्कुल किनारे किनारे से हमने इसके उपर सिलाई लगानी है और पोटली बटन को न दुबारा भी हमने इस तरह से सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल किनारे किनारे पे इस तरह से सिलाई लगा लेनी है, अब हमने इसमें सेंटर में एक कट लगाना है, एंड तक सिलाई नहीं कटनी चाहिए हमारे बिल्कुल भी, बिल्कुल सेंटर में हमने एक कट लगाना है, और छोटे छोटे कट इस तरह से लगा देंगे, और सिलाई बिल्कुल भी नहीं कटनी चाहिए, और फिर हम इसको इस पलट देंगे और पोटली बटन जो है उपर की तरफ आ जाएंगे इस तरह ये डिजाइन बन गया है अब हमने इस पे मोटा बख्या लगा के इस तरह से एक सिलाई भी लगा सकते हैं या इसके नीचे जो है हम पट्टी तयार करेंगे साथ साथ तब भी हो जाएगा तो इस त इस तरह से इसके नीचे जो है हम ने लगाना है उपर से करीब एक इंच के आसपास कपड़ा चोड़ दिया है ज्ला जहां से स्टार्ट हो रहा है वहांसे एक इंच का सिंगल मैंने इस सिलाई लगा दी और उसके बाद मैंने इसको प्ट्टी को अटैच किया है ताकि जब ह तो हलका सा gap रहे और इस तरह से पट्टी को आदा इंच करीब यहां बहार रखा है और इसके उपर सिल दिया इसके नीचे रखे पट्टी को अब दूसरी तरह भी आएंगे तो हमने पोटली बटन को इसके उपर रखने हैं बहार निकाल लेना है और फिर हमने इसको इस तरह से पैक कर देना है तो यह पर्मानेंट इस तरह से स्टीच हो जाएंगे यहां से ओपन नहीं होगा अब हमने उपर से कितना खुला रखना है वो अपने अकोडिंग आप रख सकते हैं तो मैं इसमें यह तीन से साड़े तीन इंच तक का इस तरह खाली छोड़ूंगी और अब इसको इसको इस तरह से एक नीचे वाले पार्ट को मैंने कमीज का नीचे वाला पार्ट है उसको वाला जो पार्ट निकला हुआ है उसको हटा देंगे कट कर देंगे यह देखिए यह हमारा रेडी हो गया है अब हमने पीछे वाला पार्ट लेना है तो तीन इंच की हमारी गले की चोड़ाई थी और पीछे वाला पार्ट हमारा गला जो कटता है वो एक इंच कटेगा इस इसकी shape डाल देंगे और इसको cut कर देंगे गला cut होने के बाद हमने दोनों के shoulder को joint कर लेना है आगे पीछे के part जो है हमारे joint हो जाएंगे इसके बाद हमने इसको सीधा इस तरह से रखना है और इस गले की जो कितनी हमारी चोडाई हो रही है उसको check करेंगे इस तरह मैंने इसको double में पकड़ा हुआ है और यहां से measure करेंगे की collar हमारी कितनी इंच की cut होगी यहां से दीरे दीरे हमने इसको check करना है गले वाले जो कपड़ा है हमारा कमीच का उसको खीचना नहीं बलकुल हलके हाथ से इस तरह से तो यह exact हमारा 9.5 इंच आ रहा है तो यह लेकि साढ़े 9 इंच हमारा इस तरह से तयार है double में है खुलके 19 इंच हो जाएगा तो इस तरह आप single में भी इस तरह इसको measure कर सकते हैं डबल में नहीं कर पा रहे हैं तो आप इस तरह से भी चेक कर सकते हैं तो ये हमारा 19 इंच आया है अब हमने बुकरम कट करनी है तो बुकरम का पार्ट लेंगे ये पेस्टिंग वाला है इसकी लंबाई चोड़ाई बता देती हूं ये डबल में है 8 इंच तो खुलके 16 इंच की पट्टी है और चोड़ाई जो है 4 इंच है अब करीब 4 इंच तक एक निसान लगाएंगे और इसके बाद जो है इसकी हलकी सी इस तरह से गुलाई कर देंगे जैसे हम round neck बनाते हैं उस तरह से ये गुलाई कर देंगे गुलाई करने के बाद हमने इसकी जो है लंबाई चेक करनी है तो 9 इंच है ये हमारी तो इस तरह से 9 इंच यहाँ पर आ रहा है निसान लगा देंगे क्योंकि ये भी डबल में फोल्ड है हमारे पास तो हमने जब डबल में फोल्ड करके चेक किया था तो 9 इंच का एक निसान लगाएंगे एक इंच से वन पॉइंट जो है वो मैंने कम रखा है तो इस तरह यह पोना इंच इसको आप रख सकते हैं पूरे पे इस तरह निसान लगा दिये हैं जो कोलर रहेगी उसकी चोडाई इस तरहें से पोना इंच के करीब हमारी तयार होगी और ये जो हमने डोट लगाये थे उनको मिला देंगे इसकी शेप इस तरहें से बना देंगे आगे से हमने इस पर राउंड इस तरहें से बना देनी है अब इस पर पिन लगा देंगे और फिर इसको कट कर लेंगे पिल्कुल हलके हाथ से इस तरहें से कट करना है और इसकी राउंड शेप डाल देनी है तो कोलर हमारी कट के रेडी हो गई है अब हमने कपड़े के उपर पेस्ट करना है इसको तो आइरन से मैं इसको कपड़े के उपर फोल्ड पेस्ट कर लूँगी तो ये डबल में हमारे पास कपड़ा है और इसमें जो एक्स्टर है उसको हटा देंगे और इस तरहें से राउंड शेप जहां से स्टार्ट हैं वहां से स्टीच करना स्टार्ट करेंगी और यहां पे हमने डबल स्टीच लगाना है और इस तरहें दीरे दीरे इसको स्टीच कर लेना है बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है बुकरम के उपर सिलाई बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए और दीरे दीरे राउंड जहां पे है वहां पे दीरे दीरे सिलाई लगाके इसको कंप्लीट करना है end point पे भी double stitch जरूर लगाना है और इसको cut कर लेंगे अब हमने सिर्फ आदा इंच का कपड़ा extra रखना है और जो जितना भी और फालतू कपड़ा है उसको हटा देंगे इस तरह से cut करके अलग कर देंगे अंदर से भी इसी तरह कट कर देंगे और इसके बाद छुटी-छुटी cut लगा देंगे जहां-जहां गुलाई है वहाँ पे अच्छे से cut लगा के इसको फिर हम पलट लेंगे इसको इस तरह से हम पलट लेंगे तो बहुत ही सुन्दर ये हमारी round neck में कोलर आएगी अब हमने इसके उपर iron कर लेना है iron करने के बाद ये दिखे बिल्कुल perfect बैठ गी है ये इस तरह हमने अब कोलर को कमीज के साथ stitch करना है तो इस तरह से कमीज लेंगे और कोलर के जिस पार्ट में हमने बुकरम लगाई है वो वाला पार्ट इस तरह से रखेंगे कमीज सीधा रखा हुआ है और उसके उपर इस तरह से इसको मैंने बुकरम वाले पार्ट से इस तरह स्टीज करना स्टार्ट कर दिया है धीरे धीरे बिल्कुल हलके हाथ से लगाना है ना ही कोलर को खीचना है हमने और ना ही कमीज वाले पार्ट को खीचना है बहुत हलके हाथ से लगाना है और हाफ तक लगा कि हमने इसको इस तरह से हटा लेना है अब दूसरी तरफ से लगाएंगे इससे क्या है दोनों तरफ जो हमारी neck की जो starting होती है color की वो बहुत ही finishing के साथ आती है तो इस तरहें से half लगाने के बाद half हम दूसरी side से start करेंगे double stitch करेंगे starting में और इस तरहें इसको हम धीरे धीरे stitch करते हुए complete करेंगे इस तरहें से ये दोनों तरफ से लगके तयार होगी है अब देखिए इसको पलट के check करेंगे तो बिल्कुल perfect round shape आई है तो दोनों तरफ बिल्कुल सही exact round shape आई है अब हम इसको stitch कर देंगे जो margin है वो अंदर कर देंगे बिल्कुल जितना भी हमारा stitching वाला margin है उसको अंदर कर देंगे इस तरहें से और जो ये भी कपड़ा है इसको भी अंदर की तरफ fold करके इसके उपर सिलाई लगा देंगे स्टार्टिंग में double करेंगे सिलाई और फिर इसको हमने धीरे धीरे इस तरहें से अंदर की तरफ कपड़े को fold करके बिल्कुल उससी सिलाई के उपर सिलाई लगानी है जो सिलाई हमने रिग लगा थी इसको joint किया था बिल्कुल exact उसी सिलाई के उपर इस तरह से सिलाई आनी चाहिए आप चाहिए तो इसको इस तरह अंदर की तरह फोल्ड करके हाथ से भी तुरुपाई कर सकते हैं बट अगर मसीन से आप इस तरह सिलाई करते हैं तो थोड़ा पर्मानेंट हो जाता है और सिलाई निकलने का भी डर नहीं रहता जो सिलाई लगी हुई है अलरड़ी उसी के उपर इस तरह लगाएंगे तो दो सिलाई आ भी नहीं दिखेंगी तो हलका सा अगर चुनट आती है तो जोइंट पे आप इस तरह से चुनट दे सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा राउंड वाला कपड़ा है तो हलका सा इसमें खिचाव आते हैं तो एक्स्टर हो जाता है तो वो सिर्फ आप जोइंट पे ही कर सकते हैं शोल्डर वाला करें तो बिल्कुल end point पे अगर extra हो रहा हो कपड़ा तो बिल्कुल थोड़ा सा उसको अंदर की तरफ कपड़े को पुश कर दें या कोई नुकीली चीज से भी आपको इस तरह से अंदर कर देना है इसको कपड़े को और बिल्कुल सिलाई को बहार नहीं निकालना है तो यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट राउंड शेप आई है कोलर की इसकी फाइनल जो लूख होगी वो कुछ इस तरह से आईगी तो यह देखिए यहाँ पे हम हुक लगा देंगे और इसको कम्प्लीट कर देंगे तो बहुत ही एकदम परफेक्ट हमारा यह कोलर नेक बना है राउंड कोलर नेक डिजाइन वो भी पोटली बटन के साथ तो फाइनल जो लूख आई है वो इस तरह से है इस पे हेमिंग कर दिया है तुरपाई हो गई है और मैंने बाजू पे भी इस तरह से पाइपिंग लगाई है और जो एरिया धाई से तीन इज के आसपास हमने खुला रखा था वहाँ पे इस तरह से यह दो हुक और आई बना दिये है पहनने में बहुत ही इजी रहेगा और दिखने में ये बहुत ही डिसेंट हमारा नेक डिजाइन बनके तयार हुआ है तो आपको डिजाइन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना आप मेरी चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और दो प्लिजात करते हैं झाल झाल